एजी कॉलेज दुर्दशा के जिम्मेदार सफेद पोश एवं प्रबंधन। रीवा जवाहरलाल कृषि विश्वविद्यालय जबलपुर की स्थापना के पूर्व से ही कृषि विद्यालय के नाम से रीवा में कृषि शिक्षण की एक ब्रांच दरबार कॉलेज रीवा में संचालित होती थी। सन उन्नीस सौ बावन में रीवा कृषि कॉलेज की स्थापना हुई। बाद में जवाहरलाल कृषि विश्वविद्यालय जबलपुर के अधीन कर दिया गया। प्रारंभिक दौर पर कॉलेज के निर्माण में स्थानीय लोगों का शारीरिक श्रमदान के साथ आर्थिक सहयोग रहा। कॉलेज के अंदर अनुसंधान, शिक्षण, डेयरी एवं कृषि प्रक्षेत्र सहित कई शाखाएं बड़ी गति से कार्य करती रही। संस्था को अनुसंधान क्षेत्र में आईसीआर यानी भारतीय कृषि अनुसंधान नई दिल्ली एवं शिक्षण क्षेत्र के लिए मध्य प्रदेश शासन से प्रत्येक वर्ष काफ़ी बजट आता रहता है। दोनों बजट जबलपुर विश्वविद्यालय के माध्यम से कॉलेज प्रबंधन को भेजा जाता है, जहां कॉलेज के अधिष्ठाता के माध्यम से बजट का उपयोग किया जाता है। कॉलेज की वर्तमान दुर्दशा देख सफेद पोश नेताओं एवं कॉलेज प्रबंधन विगत दस वर्षों से जब से सफेद पोश नेताओं ने स्थानीय चहेतों को डीन जैसे पदों में बैठाने का काम किया, तब से वह लोग लकड़ी में लगे घुन की तरह संस्था को खाने का काम किया। इसके पहले कॉलेज का संचालन काफ़ी कुछ बेहतर था, अब तो शिक्षा, डेयरी, अनुसंधान, कृषि प्रक्षेत्र सब खत्म हो गया। कॉलेज में शिक्षकों की कमी, दोनों हॉस्टलों की हालत दयनीय है जो कभी भी गिर सकते हैं। पहले डेयरी में सैकड़ों गायें रहती थी, जहां एक टाइम में 100 से 150 लीटर दूध का उत्पादन होता था, अब 20 लीटर भी नहीं हो पा रहा है। अब न तो पशु है न ही उनका खाना है। कॉलेज की जमीन को भी बीज निगम सहित हाल ही में दो एकड़ से अधिक जमीन सीवर ट्रीटमेंट प्लांट को दे दी गई। प्रत्येक वर्ष आया बजट हजम हो जाता है। कर्मचारियों को वेतन, पेंशनरों को पेंशन नहीं मिल पा रहा है। आज भी 400 से अधिक मजदूर रजिस्टर्ड हैं जिनको काम नहीं है। कृषि वैज्ञानिक खेतों में नहीं जाते। कॉलेज की अधिकतर जमीन बंजर पड़ी है। कुल मिलाकर सरकार की गिद्ध दृष्टि कॉलेज की भूमि पर भी लग चुकी है। सरकार कहीं न कहीं कॉलेज परिसर को हटाकर एक सीमित एरिया में भेजना चाहती है।